हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आपका अपनी रसोई Geeta Ki Rasoi में। आपको कढ़ी बनानी तो आती होगी, लेकिन आज आप गीता के तरीके से दही कढ़ी बनाना। ये मैंने दही ले ली है एक लीटर और इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे। और ये मैंने प्याज काट लिया है थोड़ा लंबा लंबा, और ये बारीक प्याज मैंने पकौड़ी के लिए काटी है। इसमें मैं बेसन मिलाऊंगी और नमक और थोड़ा सा मिर्च मिला के इसकी पकौड़ी बनाऊंगी। इसमें थोड़ा सा हम एक कप के करीब कर लेंगे बेसन ऐड और पानी डालकर इसका घोल बना लेंगे। ये देखिए, जब तक हम अपनी कढ़ाई रख दी थी गर्म होने के लिए, ऑयल गर्म हो गया है। अब हम इसमें तैयारी कर देंगे पकौड़ी डालने की। तब तक हमारी पकौड़ी होंगी फ्राई, तब तक हम फिर अपनी आगे की तैयारी कर लेंगे। ये देखिए, जब तक पकौड़ी बन रही है हम इसको दही को अच्छे से फेंट लेंगे। इसमें अब देखिए हमारी पकौड़ी हो गई है तैयार। ये हमने निकाल ली है और पकौड़ी डाल दी है। और तब तक हमने अपना इसको फेंट के और अपना एक लहसुन अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट भी तैयार कर लिया। इसमें थोड़ी सी मैंने काली मिर्च और लौंग भी डाली है और अदरक। ये है मेरी लाल मिर्च, धनिया और हल्दी। इसको हम डाल लेंगे इस मट्ठे में। दही को जो फेंटा था उसका अब मट्ठा बन गया है। और इसमें हम बेसन ऐड कर देंगे अपनी ज़रूरत के हिसाब से। मैं इसमें दो कप के करीब बेसन डालूँगी, जो लगभग ढाई सौ ग्राम के करीब होगा। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से देख लें। अब इस ऑयल में हम ज़्यादा था वो निकाल लिया थोड़ा सा, और उसमें हम डाल देंगे मेथी दाना। जब तक हमारा मेथी दाना चटकता है, हमने जो प्याज लिए थे फिर हम उसमें वो प्याज ऐड कर देंगे। और थोड़ा सा उसमें हम ये लंबा लंबा प्याज है ये ऐड करने के बाद फिर अपना लहसुन और अदरक का पेस्ट डालेंगे। करी पत्ता हो आपके पास तो करी पत्ता भी डाल लें, वैसे मैं करी पत्ता का तड़का बाद में लगाती हूँ, थोड़ा सा पहले भी डाल देती हूँ। ये अदरक लहसुन का पेस्ट हमारा, काली मिर्च लौंग भी डाली है इसमें मैंने। ये देखिए इसका अपने बारीक पेस्ट तैयार कर लिया है। ये हमारा तैयार है कढ़ी घुली हुई। ये देखिए प्याज भुन गई थी हमारी, इसमें हमने करी पत्ता भी ऐड कर दिया है। इनको हिला देंगे थोड़ा। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। ये देखिए अब इसमें हम ऐड कर देंगे लहसुन और प्याज का पेस्ट, क्योंकि इसमें थोड़ा ना प्याज भुन गई थी तो अब इस पेस्ट को हम अब डालेंगे। ये देखिए हमारा ऑयल थोड़ा सेपरेट हो गया, मसाला हमारा भुन चुका है। अब इसको हम अच्छे से भुनने के बाद इसमें हम डाल देंगे वो जो हमने बनाया था अपना बैटर। ये देखिए इसमें भी पानी कम डाला है मैंने, धीरे धीरे पकती रहेगी, गाढ़ी होती रहेगी, उस हिसाब से हम पानी डालते रहेंगे।
सबके यहाँ का फ्रेंड्स अपना तरीका अलग होता है, कोई किसी चीज़ को थोड़ा पहले डालता है, कोई बाद में डालता है, तो सबका अपना अपना अलग तरीका है। तो मैंने अपना सोचा अपना तरीका मैं शेयर करूँ आप लोगों के साथ। वीडियो पसंद आए तो फैमिली फ्रेंड्स को शेयर करें। ये देखिए, इसको हम बीच बीच में ऐसे हिलाते चलाते रहेंगे ताकि बीच में नीचे हमारे कढ़ाई में चिपके ना। इसको ऐसे धीरे धीरे चलाते रहेंगे दो चार पाँच मिनट के गैप से, और इसमें अच्छे से उबाल आने देंगे। कहते हैं ना फ्रेंड्स, कढ़ी करेला मच्छी जितनी पक जाए उतनी अच्छी। तो इसके लिए हम इसको धीमी आंच पे छोड़ देंगे कम से कम बीस पच्चीस मिनट के लिए पकने के लिए। और ये देखिए इसमें कितने अच्छे से उबाल आ चुका है। इसको हम चलाते रहे हैं पाँच पाँच मिनट के गैप से। और इसमें मैं लास्ट में करती हूँ नमक ऐड, तो, तो क्योंकि ये बहुत ज़्यादा छींटा मारती है कढ़ी, तो मैं इसमें लास्ट में नमक ऐड करती हूँ जब ये पक जाती है पूरे तरीके से, और तभी इसमें पकौड़ी भी मैं डालती हूँ। तो आप लोग बताइएगा किस किस को कढ़ी पसंद है। मेरे बच्चों को और मुझे तो कढ़ी बहुत पसंद है। हमारे घर में तो जब कढ़ी बनती है तो बच्चे बस कढ़ी के पीछे लगे रहते हैं, दो टाइम भी खाते हैं। और इसमें फिर मैं दूसरे टाइम भी प्याज डाल के तड़का लगा लेती हूँ तो और अच्छा लगता है टेस्ट। ये देखिए अब हमने पकौड़ी भी ऐड कर दी है। ये बस इसके बाद हम इसे पाँच मिनट और पकाएंगे। देखिए साइड में ना थोड़ी मलाई जैसा हो गया ना, इसका मतलब है कि हमारी कढ़ी अच्छे से पक चुकी है। जब साइडों में ऐसे मलाई आ जाती है पकते पकते। अब हम इसके लिए एक तड़का तैयार कर लेंगे। ये मैंने लिया है दो चम्मच के करीब ऑयल। ये लहसुन को मैंने काट लिया है, आप चाहें तो पीस लें, किसी को पसंद नहीं होता लहसुन, लेकिन मैं ऐसे काट कर डालती हूँ इसको। अब इसमें हम ये कर देंगे चार लाल मिर्च ऐड। इनको भी हम इसमें थोड़ा सा भून लेंगे। थोड़ा सा मैंने डाला कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आप चाहें तो डाल लें, ना चाहें तो ना डालें। और अब इस तड़के को फिर हम डाल देंगे कढ़ी में। ये करी पत्ता लिया थोड़ा सा, करी पत्ता डाल देंगे इसमें। ये देखिए हमारा तड़का तैयार है। इसको हम ऐसे कढ़ी के ऊपर से डाल देंगे। तैयार है हमारी कढ़ी। आप भी खाइएगा और बताइएगा अपने एक्सपीरियंस कि आपको कैसी लगी कढ़ी की रेसिपी। Thanks for watching.